परिचाए रासाइनिक सूत्र या अनुसूत्र परमाणूओं के बारे में जानकारी को व्यक्त करने का एक ऐसा उपाई है जो एक विशिस्ट रासाइनिक योगिक को संगटित करता है. रासायनिक सूत्रों का प्रियोग रासायनिक अभिक्रियाओं को व्यक्त करने हितू रासायनिक समिकरणों में किया जा सकता है आईनिय योगिकों तथा अन्य अनाणमिक पदार्थों के लिए एक आनुभविक सूत्र का प्रियोग किया जा सकता है, जिसमें अधोलिखित तत्वों के अनुपात को इंगित करती है उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विभिन योगिकों के आईनों को समझना, आन्विक द्रवेमान की गणना करना तथा विभिन योगिकों के आन्विक सूत्र लिखना आयन किसी आवेशित कन को आयन कहा जाता है, यह धनात्मक या रणात्मक रूप से आवेशित हो सकता है रणायन रिन आवेशित आयन को रिनायन कहते हैं. उधारण, सोडियम क्लोराईट यानी NaCl, इसके संघ टकण धन आवेशित सोडियम आयन यानी Na plus और रिन आवेशित क्लोराईट आयन Cl minus होते हैं. बहु पर्माणुक आयन एक बहु पर्माणुक आयन आवेशित पर्माणुओं का समु होता है उधारण नाइट्रेट आयन रासायनिक सूत्र लिखना किसी योगिक के संघटकों के संकेतिक निरूपन को उस योगिक का रासायनिक सूत्र कहा जाता है किसी तत्व की संयोजन शक्ती उस तत्व की संयोजक्ता कहलाती है संयोजक्ता यह दर्शाती है कि एक तत्व के परमाणूं रासायनिक योगिक के निर्माण हे तू किसी अन्य तत्व के परमाणूं से किस परकार जुडेंगे कुछ सरल और बहु परमानुक आईनों की संयो जक्ता तालिका में दी गई है रासाइनिक सूत्रे लिखना रासाइनिक सूत्रे लिखते समय हमें जिन नियमों का पालन करना होता है वो नीचे वर्नित है आयन की संयोजक्ता संतुलित होनी चाहिए जब किसी यौकिक में धातू वा अधातू विद्धिमान होते हैं तो धातू का नाम या उसके संकेत के पहले लिखा जाता है उधारन आयरन सल्फाइड यहां सल्फर अधातू है और इसे बाद में दाई ओर लिखा गया है वहीं आयरन या लोहा धातू है जिसे पहले यानी बाई ओर लिखा गया है बहु परमानुक आयन के यौकिकों के लिए सूत्रि लिखने के दौरान आनुपात दर्शाने वाले अंगों को लिखने से पहले हम आयन को कोश्ठक में रखते हैं सरल योगिकों के सूत्र दूई अंगी योगिक दो भिन भिन तत्वों से निर्मित सरल तम योगिकों को दूई अंगी योगिक कहते हैं जब हम किसी यौगिक का रासाइनिक सूत्री लिखते हैं, तो हम उसके संघटकों और उसकी संयोजक्ता लिखते हैं। उधारण Hydrogen Cloride, HCl, Hydrogen Sulphide, H2S, Carbon Tetra Cloride, CCL4, Aluminium Oxide, Al2O3 आणविक द्रविमान तथा मोल अवधारणा आणविक द्रविमान किसी पदार्त का आणविक द्रविमान उसके सभी संघटक परमाणूं के द्रविमान का योग होता है। यह अणू का सापेक्ष द्रविमान होता है, जिसे परमाणू द्रविमान इकाई यानि AMU द्वारा व्यक्त किया जाता है। उधारण, HNO3 का आणविक द्रविमान बराबर H का आणविक द्रविमान जमा N जमा 3 का आणविक द्रविमान गुणे O का आणविक द्रविमान. सूत्र इकाई द्रव्यमान किसी पदार्थ का सूत्र इकाई द्रव्यमान उसके सभी पर्मानों के पर्मानों द्रव्यमानों का योग होता है उधारण NACL का सूत्र इकाई इसके सूत्र इकाई द्रव्यमान का परिकलन इस प्रकार किया जा सकता है एक गुणे तेज जमा एक गुणे 35.5 बराबर 58.5 AMU आवो गादरो संख्या किसी पदार्थ के एक मोल में कणों परमाणूं अणूं अत्वा आयन की संख्या निश्चित होती है जिसका मान 6.022 गुणे 10 पर घा 23 के बराबर होता है यह मान प्रायोगिक विधी से प्राप्त किया गया है इसे आवो गादरो संख्या कहते हैं इसे एन ओ से निरूपित करते हैं इसका नामकरण इतालवी वैग्यानिक एमीडियो आवोगादरो के नाम पर किया गया है क्या आप जानते हैं किसी योगिक का आनुभविक सूत्र रासाइनिक तत्वों का सरलतम अनुपात है जो कि उसे संगठित करता है उधारणार्थ पानी सदैव हाइड्रोजन तथा आक्सीजन के परमाणों के दो बटे एक क्यानुपात पर संयोजित होता है और इथाईल अलकोहल या इथिनौल, सदैव कार्बन, हाइडोजन एवं आक्सीजन के दो बटे छे बटे एक के अनुपात पर संयोजित होता है। फिर भी ये अणूं के प्रतक प्रकार को मानिता नहीं देता। उधार रनार्थ, डिमिधाईल इथर में इथिनौल जैसा ही अनुपात होता है। भिन भिन आयोजनों के एकी ही जैसे परमाणों वाले अणूं संभारी कहलाते हैं। आणुविक सूत्र परमाणों की सही-सही संख्या प्रतिभिमबित करता है, जो की अनूं को संयोजित करती है। और इसी लिए अलग-अनूं का चरित्र निर्धारं करती है। फिर भी विभेन संभारी हालकी भिन भिन अणू होते हैं, किन्तु पर्माणू संयोजन समान होता है। आनुभविक सूत्र प्राया आणूमिक सूत्र की ही तरह होता है, पर सदैव नहीं होता। उधार नार्थ, ऐसी टिलीन के अणू का आणूमिक सूत्र C2H2 है, किन्तु तत्वों का सरलतमंग अनुपात CH है। सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं। रिन आवेशित आयन को रनायन कहते हैं। किसी योगिक के संखटकों के संकेतिक निरूपन को उस योगिक का रासायनिक सूत्र कहा जाता है। जब किसी योगिक में धातू वा अधातू विद्यमान होते हैं तो धातू का नाम या उसके संकेत के पहले लिखा जाता है दुभिन भिन तत्वों से निर्मित सरलतम योगिकों को तुई अंगी योगिक कहते हैं किसी पदार्थ का आणविक द्रविमान उसके सभी संगटक परमाणों के द्रविमान का योग होता है यह अणू का सापेक्ष द्रविमान होता है